जय हिंद स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? आज मैं आप सबों के लिए इनकम टैक्स का एक बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर लेकर आया हूँ। चैप्टर का नाम है वेतन से आय, income from salaries. Income tax का हम तीन चैप्टर कंप्लीट करवा चुके हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप पहले वो तीनों वीडियो को जरूर देख लें, ठीक है। उस तीन चैप्टर के बाद एक और चैप्टर है, लेकिन उसको अभी हमने छोड़ दिया क्योंकि उसमें से थ्योरी ही पूछता है और एक छोटा सा वीडियो में उस चैप्टर को हम कवर कर लेंगे। अभी हम वेतन से आय, जो बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है, उसको प्रारंभ करने के लिए जा रहे हैं। इसमें हम कोशिश करेंगे जो आप लोगों को एक दो प्रैक्टिकल भी करवा दें ताकि आप लोगों को प्रैक्टिकल भी बन जाए। वैसे थ्योरी तो हम कवर करेंगे। और एक आग्रह आप लोगों के साथ यही रहेगा, जो अगर आप लोगों को खुद अच्छा लगता हो, पहले तो ये सुन लीजिए, आपको अच्छा लगता हो, अगर आपको अच्छा लगता हो तो इस वीडियो को अपने स्टेटस में जरूर लगाइएगा और अपने फ्रेंड्स से जरूर शेयर कीजिएगा। आप अगर कॉलेज के ग्रुप में जुड़े हैं या कोई ऐसे ग्रुप में जुड़े हैं जहां स्टूडेंट्स हैं, वहां इसको जरूर शेयर कर दीजिएगा। समय बहुत कम है, ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट्स के पास वीडियो पहुंचे, उसके लिए एक ही चीज़ है जरूरी। दूसरा आ, मैं आपको बताता हूं, अगर आपको कोई कमी लगता है तो आप कमेंट में बताइएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम कोशिश करेंगे उस कमी को दूर करने का। और अगर अच्छा लगता हो तो वो भी बताइएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए, चैप्टर का नाम है वेतन से आय। सैलरी से हम सब लोग अवगत हैं, सैलरी से हम सब लोग अवगत हैं, लेकिन सैलरी के बारे में हम बस इतना जानते हैं, जो किसी को अगर पंद्रह हजार का महीना पे नौकरी दे दिया गया तो सैलरी पंद्रह हजार हुआ, आप यही समझते हैं। मैं जो समझ रहा हूं, ठीक है, अगर आप इंटेलिजेंट होंगे तो आपको तो पता होगा सब कुछ, लेकिन मेरा जो मानना है आप लोगों के लिए सैलरी का मतलब वो होता है वह राशि जिस पर, जितने पर आपको काम पर रखा गया है, ठीक है। चलिए, अब इस चैप्टर में हम सैलरी के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे, सैलरी का विस्तृत अर्थ को जानेंगे, ठीक है ना। यहां देखिए, एक वर्ड में आपको समझा देता हूं। सैलरी का मतलब समझ लीजिए, नगद सुविधा वस्तु जो कुछ नियोक्ता से कर्मचारी को मिल रहा हो, वो सब के सब क्या है, सैलरी। तो सैलरी का Salary का मतलब आप समझ गए होंगे। नियोक्ता, नियोक्ता का मतलब होता है वह व्यक्ति जो काम पर रखता है, और कर्मचारी का मतलब होता है जो व्यक्ति काम करता है। तो सैलरी का मतलब आप लोग समझ गए होंगे, इससे ही समझ लीजिएगा। जैसे कोई कर्मचारी है, वो फर्नीचर के दुकान पे काम कर रहा है, तो उनका एक फिक्स अमाउंट निर्धारित होगा, जो इतना रुपया महीना का या इतना रुपया साल का हम देंगे, उसको हम लोग बोलते हैं बेसिक सैलरी, आधारभूत वेतन, ठीक है। उसके अतिरिक्त वो जो बेसिक सैलरी है उसके अतिरिक्त बहुत सारे आ, सुविधा, वस्तु, नगद भी दिया जाता है, सब सैलरी के ही अंतर्गत आता है। तो मैं अभी बता रहा था जो फर्नीचर के दुकान में काम कर रहा है, तो उस कर्मचारी को एक कुर्सी दे दिया, ये कुर्सी तुम अपने घर लेकर चले जाओ। तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के दृष्टिकोण में वह कुर्सी भी उनका सैलरी है, सुविधा के रूप में, वस्तु के रूप में, ठीक है। अगर आगे हम लोग जानेंगे जो उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, लेकिन अभी आप ये समझिए वो सैलरी हुआ। अगर आप परिभाषा में देखेंगे तो वेतन आय का जो है प्रथम शीर्षक है। हम आपको पहले पढ़ा चुके हैं, किसी भी व्यक्ति का जो इनकम का सोर्सेस है वो पांच है, income from salary, income from house property, income from business and profession, capital gain and other source. तो पांच शीर्षक में वेतन जो है पहला शीर्षक है। किसी नियोक्ता द्वारा अपने कर्मचारियों को उनके द्वारा की गई सेवाओं के बदले में जो पारिश्रमिक दिया जाता है वह वेतन कहलाता है। वेतन का आपको विस्तृत अर्थ हमने समझा दिया। अब आगे कहता है आयकर की दृष्टि से जो मैंने आपको समझाया, जो एक कुर्सी दे देगा तो कुर्सी भी वेतन होगा, वही बात अब इसमें लिखा हुआ है। जो आयकर की दृष्टि से किसी नियोक्ता द्वारा अपने कर्मचारियों को उनके द्वारा की गई सेवाओं के बदले में प्रति माह या समय समय पर जो पारिश्रमिक दिया जाता है वह वेतन कहलाता है। इस पारिश्रमिक में नगद राशियों के अतिरिक्त उन सुविधाओं का मौद्रिक मूल्य भी शामिल किया जाता है। अगर कोई सुविधा प्रदान करता है तो उस सुविधा का एक हम मूल्य निकालेंगे और वो मूल्य जो है नगद में जोड़कर टोटल सैलरी निकालेंगे, ठीक है, जो किसी कर्मचारी को अपने नियोक्ता से प्राप्त हुई है। और एक बात इसमें है जो कर योग्य भी है, तो कर योग्य है नहीं है, कब कर योग्य होगा ये हम आगे पढ़ेंगे।
अभी बस इतना ही समझिए, जो एक कर्मचारी को उसके नियोक्ता से प्राप्त नगद के साथ साथ और भी कोई सुविधा अगर मिल रहा है तो वो सब के सब क्या है, वेतन है। चलिए देखिए अब हम इस चैप्टर में ये फाइंड कैसे करेंगे। Computation of taxable income from salary of, जिसका निकालने के लिए बोलेगा रमेश गणेश जो फॉर द असेसमेंट ईयर, जैसे अभी असेसमेंट ईयर आप लोगों का होगा तेईस चौबीस, ठीक है, उसमें सबसे पहले लिखेंगे basic salary amount. Basic salary का मतलब होता है वह राशि जो प्रत्येक महीना देने का वादा हो। जैसे पचास हजार का महीना पे रखा तो पचास हजार गुने बारह, बीस हजार पे रखा तो बीस हजार गुने बारह। फिर आता है बोनस। हम सभी लोग जानते हैं जो नियोक्ता के द्वारा अपने कर्मचारी को कुछ एक्स्ट्रा रुपया दिया जाता है, ठीक है, बोनस होता है। फिर कमीशन, कमीशन कई प्रकार के होते हैं। एक कमीशन होता है ऑन सेल्स, जिसको फिक्स्ड कमीशन भी हम बोलते हैं, जो कमीशन मिलेगा वो लिखेंगे। फिर एरियर्स ऑफ सैलरी, सैलरी का तो मतलब आपको समझा दिए, एरियर का मतलब होता है बकाया, मतलब किसी मंथ में सैलरी नहीं दिया होगा तो हो गया एरियर्स ऑफ सैलरी, ये हो गया एडवांस सैलरी, सबको आपको लिखना है। अब आता है डियरनेस अलाउंस और डियरनेस पे। डियरनेस पे जो होता है ना, ये सैलरी का भाग होता है, लेकिन डियरनेस अलाउंस होता है ये सैलरी का भाग तब तक नहीं होगा जब तक वो सेवा शर्त के आधार पर न हो, यानी कि कंडीशन लगाओ। फिर आता है सिटी कंपनसेटरी अलाउंस, नगर क्षतिपूरक भत्ता, फिर इंटरिम रिलीफ, फिर आता है कमीशन ऑन सेल जो कि हम यहाँ ही आपको, फिर आता है मेडिकल अलाउंसेस, फिर आता है हील एरिया, ये भत्ता है, ठीक है, ये नगद में मिलता है। Entertainment, tribal area, house rent, education allowance, taxable amount of perquisites, ये सुविधा होता है, ठीक है, ये सब नगद में मिलता है, कैश में, जिसको अलाउंसेस बोलते हैं, जो सुविधा मिलता है उसको परक्विजिट्स यानी कि अनुलाभ बोलते हैं, ठीक है। आते हैं taxable amount of taxable amount of fringe benefit ये हो गया। फिर आता है employer contribution recognise provident fund, ये भी कई प्रकार के होते हैं, लेकिन अगर रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में एम्प्लॉयर अगर 12% से ऊपर दे रहा है, जो जितना 12% से ऊपर होगा वो सब के सब टैक्सेबल हो जाएगा। उसके बाद आता है interest on recognise provident fund over 9.5%, साढ़े नौ परसेंट से ऊपर प्रोविडेंट फंड पे जो ब्याज होगा 9.5% तक फ्री है। Profit in lieu of salary, और आते हैं अदर टैक्सेबल अलाउंस बहुत होते हैं, तो सबको जोड़ेंगे तो क्या आएगा, ग्रॉस सैलरी। और ग्रॉस सैलरी में से डिडक्शन अंडर सेक्शन 16 के अंतर्गत है इंटरटेनमेंट अलाउंस मैक्सिमम 5000, और ये सिर्फ मिलता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय को, और एम्प्लॉयमेंट टैक्स। फिर आता है स्टैंडर्ड डिडक्शन, अभी का जो है वो फिक्स्ड है टैक्सेबल इनकम अगर होगा तो पचास हज़ार, ठीक है? दोनों को घटा के आ जाएगा net net taxable income from salary, ठीक है? तो।